हेलो सुस्वागत आपका हिंदी कॉमिक वर्ड में जहापर मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ एज अप अल्टरन का लास्ट का एपिसोड और यह एंड होगा एज अप अल्टरन जो की एक टाइम टैवलिंग कॉमिक सीरीज है तो जेली शुरू करते हैं आज का वीडियो कुछ मैंने बाद नियॉर्क लेबराटरी डॉक्टर हैंडरी पिम की क्या पर उसे दर्वाजा खुलने के लिए एक मेसिज आता है और वो दर्वाजा खुलने के बाद उसे एक वीडियो टेप मिलती है जो वीडियो टेप सुजन ने इन्वीजिबल होकर उसके लेबराटरी के बाहर रखी थी और उस वीडियो टेप के जरीए उसे बता चलता ह कि उसे क्या करना है और वो क्या कर चुका है यानिका अल्टाउन के बारे में और इस बार वो जानता था कि अल्टाउन क्या कहसे ला है थोट़े दिनों बात एक शूपर विलेंट की टीम जिनका नाम था इंटेलेजनसीildose जिन्होंने Avengers पर हमला कर दिया था और उसे तरी में अल्टरन फिर से मैनेपलेट हो जाता है और उन सभी Avengers पर एक एकर करके हमला करने लगता है और यहाँ पर कोई भी उसका सामना करने की ताकत नहीं रखता था या तक कि Thor, Captain Marvel और बाकी सभी Heroes वो एक एकर के धेर होने लगे थे Tony अपने वाइरस का इस्तमाल करके उसे स्टॉप करने की कोशिश करता है लेकिन वो भी नाकामियाप साबित होता है तब Henry Pym जो कि अपनी लैब में बेटावा था वो एक वाइरस की मदद से उसे वही पर शटडाउन कर देता है और पूछने के बाद वो पताता है कि जब व पैर मैं पुछता है कि तुमने ये पहले क्यों नहीं किया तब Henry Pym कहता है क्योंकि इससे पहले मुझे पता ही नहीं था कि यह इसमें involved हो सकता है या फिर यह इसमें involved हो चुका है यहाँ पर सूजन और लोगण दोनों ही उपने उस वक्त में आ चुके थे जिस वक्त से वह वापस गए थे और वापस आने के बाद उन्हें वो टाइम लाइन सही तरफे मिलती है लेकिन जैसे ही वो लोग बाते कर रहे थे तबी उसी reality में उन्हें crack नजर आने लगते हैं सबी realities देरे-देरे करके change होने लगती है और realities broke होकर हमारे heroes किसी तरह से उसमें survive करने कलते है क्या पर विम, Tony Stark और Hank McCoy एक जिसे से बात कर रहे थे और वो जान चुके थे ये reality break होने की वज़े से वो लोग काफी मुसिबत में पढ़ सकते है और वो लोग इस नतिज़े में पहुंचे थे कि अल्टरॉन को destroy करने के लिए वुल्गरीन ने जो time और space के साथ किया उसी वज़े से space time तबाह हो रहा है और वो लोग किसी linear reality में exit कर रहे हैं अभी तबैंक कहता है अगर यह सच है तो यह इससे पहले क्यों नहीं हुआ time travel हमने कई बार की है तब पीम कहता है लेकिन उसने एक ही जगा पर कई बार की इस वज़े से यह सब कुछ mess create हो चुका है और अब problem सिर्फ अर्थ की नहीं थी बलकि अर्थ के साथ पाकी सभी exit कर रहे हैं सभी planets की थी और सभी beings की सभी लोग दिले-दिले करके अपने जिवन में आये उस बदलाव को accept करे रहे थे कि तबी Henry Pym अपने काम के दोरां कहता है कि मुझे पता है तो नहीं कि यह कैसे करना है और मैं उस artificial intelligence के बारे में सोचना बन नहीं कर रहा हूँ क्योंकि अभी भी मुझे लगता है कि हमारी human race को आगे जाने के लिए कि यह कारगरसा भीद हो सकता है मैंने पिछली बार जो गलती की थी वो मुझे पता था कि इस बार नहीं करनी है और इस वज़े से मैं जानता हूँ कि मैंने कहा पर गलती की थी और अब मैं वो गलती नहीं करने वाला तो क्या ये सब ये पर खत्म होगा क्या फिर ये सब किसी और अंग की शुरुवात होगी तो इसकी साथ आज का वीडियो ये पर खत्म होता है तो आप मुझे कमेंट करके बताए कि आप कोई वीडियो कैसा लगा तो मिलते हैं अगले वीडियो में तो की लिए थैंक यू फ्रेंट्स एंड टो अट लाइब जन्ने बाद और जाहिन